स्वालो फ्रेंट्स कैसे आप सब उम्मित करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे और दिपावली परों कि आपको बहुत-बहुत सुपकाम लाए मालचमी की आशीम क्रीपा हमेशा आपके उपर बना रहे सुख सम्पदा सम्रिद्धी हमेशा बने रहे इसी के साथ जैसे की आप जाती होंगे कि आज जो है मालचमी की पूजा का धीन था और जो है इसे के साथ घर में भी हमने पूजा वगहरा हमेले अच्छे तरीके से संबन होई और उम्मित करता हूं कि मालचमी की पूजा है वह भी संबन हो चुकी होंगी और लगवआव twenty seconds फेर आतीज बाजी का जो है दीन है क्योंकि दिपावली में फटाके जलते हैं पुड़ते हैं और जो है काफी सारे चीज़े होती हैं लेकिन तो है आज हम फटाके तो नहीं से लाएंगे फीराल के लिए आप जानते होंगे कुछ चीज़ें मैं दिखाने की कोशिज करूं तो कुछ ही तरीके की लंबी स्टिक्स हम रखे हुए हैं काफी अलग और अच्छा वीडियो होने वाला है तो यह वीडियो पूरा आप जरूर देखिए इसी के साथ में और कुछ चीज़ें हैं कुछ चीज़ें की आपको राउंड सर्कल्स पर यह स्टिक्स दिखेगी और इ जैसे की आपको दीख रही होगी खाला कि अभी पैकिंग में है और जो लंबी स्टिक्स के बारे में तो आप जानती होंगे जैसे की पिछले वीडियो में आपने बात की थी अभी यह भी पैकिंग में जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यह फाइब फिट वाली जो फटाके ना जलाके हम जलाएंगे अगरबत्ती तो फिर वीडियो में बने रही है और 14 सक ट्रायल वीडियो करेंगे तो जैसे की आप देख पा रहे होंगे हमने कुछ अलग-अलग कैटेगिरीज में जो है अगरबत्ती इस्टीक्स रखी हुई है जैसे की यह है हमारे पास एक 22 इंच मतलब 22 इंच में एक स्टीक्स है जो आप देख पा रहे होंगे यह भी गोल्डन पे है और काफी यूनिक दीखने पे आपको लग रहा होगा उसी के साथ एक हैक्सा सीरीज में है है हैक्सा से थोड़ा सा अलग मैं बोलूंगा इसे अभी फिर आल यह पैकिंग हम जानने की कोशीज करेंगे और जला के भी इसे देखेंगे और नेक्स्ट यह हमारा है लॉंग इस्टिक्स हो की फाइफ फिट में है मतलब जो बड़ी स्टिक्स होती है वह है इसके से आपको कुछ इस तरीके से दिखेंगी यहां पर आपको बैम्बू देखने को मिलेगा और यह काफी लंबी है यह करते हैं तो यह कुछ 3-4 कैटेगरी की हमारे पास अभी इंसेंस इस्टिक्स हैं इसे हम अभी ट्रायल करेंगे जलाके भी देखेंगे जैसे कि यह सामने हमने रखी हुई है जिसमें से यह इसके बारे में अभी जानने की गोशिश करते हैं फिर आला हम इसे अन्वाक्स कर लेते हैं मतलब यह इसकी जो पैकेजिंग है वहां से जो हैं बाहर कर लेते हैं सो कुछी इस तरीके से आपको यह जो है इस्टिक्स देखने को मिलेगी थोड़ा राउंड सर्कल में आपको देखने को मिलेगा और जहां तक इसकी फ्रैग्नेंस की बात है तो काफी अच्छा और थोड़ा यूनिक फ्रैग्नेंस इसमें फैंसी नोट्स का आ रहा है मतलब ज आज से तोड़ा रफ कर देनी के और जैसे यह एक नया सेप्स में आ जाता है सो यह भी काफी अच्छा लगा मेरे को और यह मार्केट मेरे को नया चीज देखने को मिला सो मैं सोचा कि इसे भी हम यह पर ट्राई जरूर करते हैं और जला के देखते हैं सो फिर सबसे पहले हम करेंगे और जला के देखेंगे फिर हल है इसको जलाने के लिए। हमने एक स्तिलिसंद रखा है रहीट है यह जो है और पासूर किन्य नहींग्ड नहीं हो और देखते हैं कि यह कितना टाइम लगेगा फ्रैग्नेल्स तो काफी अच्छा है अभी से इसका फ्रैग्नेल्स जो है आना चालू हो गया और बहुत जल्दी आग भी पगड़ लिया देखो बहुत तेज अब देखना यह पड़ेगा कि इतनी देर में जो है कंटीनियों जल पाती है कि वैसे का जो है मतलब जलने की कैपसेटी है कि तो यह लगब लगब तो कि दूआ तो काफी जाद आने वाला है मेरे ख्याल से जिस तरीके से यह आग लगी हुई है और यह तोड़ा सब्सक्राइब हम लोग नीचे रख देते हैं कि पुली तरीके से पकल लिया है अभी तक कि देखते हैं दोड़ा इसको फोल्ड करके तो निकलना चालू हो गया और पूछी तरीके से आपको जो है इसका फॉक्स देखने को मिलेगा काफी ज्यादा क्वांटिटी में यह दूआ चोड़ रहा है और यही इसकी जो है खासियत है जो कि लोगों को यह काफी ज्यादा एक ट्रेक्टिव मतलब दीखने में काफी अच्छा और अलग जो है लग जाता है प्रेट्नेंस की बात किया जाए तो फ्रेट्नेंस भी मेरे ख्याल से ठीक ही है वैसे इसमें कुछ ज्यादा हाट्स नहीं होता फैंसी नोट्स में यह जो है चल जाता है काम तो फिर इसका ट्राइल तो हो चुका है इसको रपने हम लोग साइड में उसके बाद जो है यह चोटी श्रीक समलोग जलाके दिखते हैं फिर आल तो यह इसी तरीके से जल जाएगी और इसमें कुछ ज्यादा चीज़े नहीं है नॉर्मल जो अगरवत्ती आपको दिखने को मिलेगा वही उसी तरीके से खाली इसकी जो है ठीकनेस थोड़ी सी मोट आग नहीं पकड़ पा रही है इसकी भी स्मेल्स काफी अच्छी है काफी यूनिक जो है अगरवत्ती यह आपको देखने को मिलेगा जाता तर यह साही चीज़े फेस्टिवल टाइम पर ही विकती है क्योंकि लोगों को जो है कुछ चीज़े नहीं दीख जाती है तो फिर ल जला लेते हैं और इसके लिए भी हमाएं में जो है यह दीब का जो है सहारा लेना पड़ेगा क्योंकि माचिस या और किसी भी तरीके से जलने के लिए फॉसीवल नहीं होगा है मेरे ख्याल से आप तो ऐसे पकड़ लिया है बहुत जल्दी यह मेरे ख्याल से इसमें आप पकड़ लिया है थोड़ा सा अभी फिराल बूज गया यह जलाना पड़ेगा सो फिरां यह हमारा इस्टिक्स जो है बुझाने के लिए मेरे को काफी मसकत करना पड़ गया तो कुछ ही सरीके से आपको यह देखने को मिलेगी और धुवा देखो मेरा अभी देखा जायतों पूरा सिस्टम यहां था धुवे से भर चुका है तो फिर आज की स्वीडियो म मैं आपको ले चलोंगा हमारे फैक्री का टूर वीडियो जो की काफी सारे लोग रिक्वार्मेंट कर रहे थे कि सब्सक्राइब किस तरीके से दिखती है कि जगयर पर है कहां पर है कितनी मशीने लगी हुई है इस सारे चीजों के बारे में बहुत जल्दी एक न्यू होगी मिलते हैं आने वाले हमारे फैक्री पूर वीडियो पर तब तक के लिए हमारे चैनल पर बले रही है मिलते हैं आने वाले नेक्स वीडियो में